अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं आमना और आज आपके लिए एक बहुत ही कमाल की वीडियो लेकर आई हूं। कैसे वो आपको बताती हूँ। जिन लड़कियों को प्रॉब्लम है ड्राई स्किन गर्ल्स का, वो ये कहती हैं कि उनसे टीवी पेंट स्टिक नहीं अप्लाई होती, तो ऐसी बेस की मिक्सिंग आपके लिए लेके आई हूँ। आप देख सकते हैं कि ये फाउंडेशन में तब्दील हो चुकी है। kryolan TV paint stick की ऐसी कौन सी बेस की मिक्सिंग है जिसको आप फाउंडेशन में तब्दील करके ईजीली अप्लाई कर सकते हैं अगर आपकी ड्राई स्किन गर्ल्स है। तो जानिए इस वीडियो में। आपका कोई भी स्किन का शेड है को अपनी स्किन के अकॉर्डिंग आप शेड ले लें। आपको चाहिए कोई भी स्टिक, इस तरह की कोई भी ट्रे ले लें आप, किसी भी चीज़ पे आप उसको मिक्स कर सकते हैं। आपको इसको करना है स्क्रैच। आजकल गर्मियाँ है, वैसे तो ये इजीली अप्लाई हो जाती है, लेकिन जिनकी एक्स्ट्रा ड्राई स्किन है उनकी स्किन पे बहुत ज़्यादा ड्राइनेस के पैचेस पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से उन पैचेस में जाके ये स्टिक घुस जाती है क्योंकि ये काफ़ी थिक होती है। तो इसकी हम करने लगे हैं यहाँ पे मिक्सिंग। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ। आपको चाहिए कोई सा भी प्राइमर। जी हाँ, यहाँ पे मैं फिट मी वालों का ड्यूई एंड स्मूथ प्राइमर ले रही हूँ। ये आपकी स्किन को इंतहाई हाइड्रेटिंग रखता है। बेसिकली आपको कोई भी हाइड्रेटिंग प्राइमर की ज़रूरत होती है। हाइड्रेटिंग प्राइमर की बहुत ज़्यादा ऑप्शंस हैं, यहाँ पर मैं मेंशन कर देती हूँ। यहाँ पे आपको पिक्स शो हो रही हैं, इनमें से आप कोई भी बाय कर सकते हैं। एक अच्छा प्राइमर अगर आप ले लेंगे और वो यूज़ करेंगे तो आपकी बेस लॉन्ग लास्टिंग होने के साथ साथ जो है वो आपकी स्किन को हाइड्रेट करेगी, ड्राइनेस नहीं होने देगी और वो आपकी स्किन को अच्छे तरीके से बेस को लॉन्ग लास्ट करेगी। यहाँ पे मैं प्राइमर की क्वांटिटी इसमें ऐड कर रही हूँ। आपकी स्किन का जितना भी टेक्सचर है उस हिसाब से आपने ऐड कर लेना है। थोड़ा सा मैंने स्क्रैच किया है टीवी पेन स्टिक को और थोड़ा सा मैंने इसके अंदर प्राइमर ऐड किया है। बस आपको सिर्फ ये दो प्रोडक्ट्स चाहिए और आपकी इतनी ज़बरदस्त किस्म की फाउंडेशन जो है वो बन जाएगी। किस तरीके से आप टीवी पेन स्टिक को फाउंडेशन में चेंज कर सकते हैं वो आप अभी इस वीडियो में देखेंगे और इसकी एप्लीकेशन देख के आप दंग रह जाएंगे कि इतनी ज़बरदस्त स्मूथली आपके फेस पे ये अप्लाई होगी और जो ग्लो आएगा इसमें से वो आप तो यकीन कर ही नहीं सकते। आपको लगेगा ही नहीं कि आपने कोई हाइलाइटर यूज़ नहीं किया, क्योंकि यहाँ पर मैंने ड्यूई प्राइमर यूज़ किया है। ये आपकी स्किन को स्मूथ करने के साथ साथ आपकी स्किन को ड्यूई लुक देता है, जिसकी वजह से आपको हाइलाइटर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि आपकी स्किन एक्स्ट्रा ड्राई है तो आपकी स्किन को ये हाइड्रेट करने के साथ साथ बेस को बहुत ज़्यादा स्मूथ और लॉन्ग लास्टिंग बनाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टेक्सचर किस कदर जो है वो क्रीमी बन गया। आप यकीन कर सकते हैं कि क्या ये वही टीवी पेन स्टिक है जो आप लगाते हैं और बेस पे डायरेक्ट लगा रहे होते हैं और वो आपकी अप्लाई नहीं हो रही होती। अब इसको अप्लाई करते हैं हम अपने हैंड पे और आपको मैं इसका रिज़ल्ट अभी जो है वो शो करती हूँ। ये देखें, आप सबसे पहले तो इसका टेक्सचर महसूस करें कि किस तरीके से एक फाउंडेशन के फॉर्म में आ चुका है। kryolan TV paint stick एक फुल कवरेज फाउंडेशन है। इसको इसके साथ आपको ज़्यादा जो है वो ज़रूरत नहीं होती कलर करेक्टर्स की, लेकिन अगर आपके बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल्स हैं तो फिर आप करेक्ट कर सकते हैं पहले नीचे और then आप अपनी फाउंडेशन को अप्लाई करेंगे। पहले आपने पूरे फेस पे इसको अप्लाई कर लेना है ब्रश की मदद से। आप यहाँ पे इसका टेक्सचर साथ साथ देखते जाएं और मेरी एप्लीकेशन को भी देखते जाएं। फिर आप इसको फैला लें, चाहे मैं तो आपको हैंड पे करके दिखा रही हूँ, आप अपने फेस पे इसको ब्रश की मदद से पूरे फेस पे अप्लाई कर लें। Then आप फिर इसको ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से अप्लाई करेंगी। ठीक है, अब आप यहीं पे देख सकते हैं कि किस कदर शाइन आ रही है फाउंडेशन के अंदर से। आपको किसी भी हाइलाइटर को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर हम इसको करेंगे ब्लेंड। ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से आपने इसको ब्लेंड करते जाना है और आपकी जो जो ब्लेंड करते जाएंगे आप देखेंगे कि बहुत अच्छे तरीके से आपकी स्किन पे पेनिट्रेट हो जाएगी। और हाइड्रेटिंग प्राइमर डालने की वजह से आपकी जो स्किन पे ड्राइनेस के पैचेस हैं वो भी नहीं पड़ेंगे मज़ीद, और वो हाइड्रेशन जो है वो आपकी स्किन पे बरकरार रहेगी, जिसकी वजह से TV paint stick आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कितनी डूई लुक आई है। अब इस तरीके से आपको हाइलाइटर की भी ज़रूरत नहीं रहेगी। ठीक है, अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। वो स्टेप्स जो है वो उसमें मैं भी आपको दो ऑप्शन दूंगी, अपने स्किन के अकॉर्डिंग आप उस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मेरी रिकमेंडेशन देखना चाहते हैं कि मैं कौन सा यूज़ करती हूँ तो वीडियो को देखिएगा लास्ट तक। चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ, जिसमें आपको लास्ट स्टेप पे इसको फिक्स करने के लिए कोई भी कॉम्पैक्ट पाउडर चाहिए। आपके पास कोई सा भी है वो यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पे ये काशीज़ का कॉम्पैक्ट पाउडर से आपकी जो बेस है वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्ट हो जाएगी, उसकी जो कवरेज है वो भी बढ़ जाएगी और उसका पावर स्टेइंग पावर भी बढ़ जाएगा। लेकिन मेरी रिकमेंडेशन पे आपको अगर आप यूज़ करते हैं लूज़ पाउडर तो वो सबसे बेस्ट ऑप्शन है। ठीक है, लूज़ पाउडर कोई सा भी आप ले सकते हैं। मेरे पास यहाँ पे ग्लैमरस का है तो मैं वो शो कर रही हूँ। मेरे पास जो प्रोडक्ट होती हैं वो मैं आपको शो कर रही होती हूँ क्योंकि वो मेरी अपने पर्सनल यूज़ की होती हैं और मेरी अपनी एक्सपीरियंसेस उसके साथ मेरे हुए होते हैं, तो फिर मैं उन्हीं प्रोडक्ट्स को आपको कह रही होती हूँ। आपके पास जो भी आप वो यूज़ कर सकते हैं। अब आप इसको ब्रश की मदद से अपने फेस पे अप्लाई कर देंगे। लूज़ पाउडर के अंदर भी थोड़ा सा टिंट होता है तो हल्की सी कवरेज होती है। चाहें तो आप इसको जो है वो पफ की मदद से भी अप्लाई कर सकते हैं, चाहें तो आप इसको लूज़ पाउडर की मदद से। लूज़ पाउडर मैंने यहाँ पे क्यों रिकमेंड करी हूँ, इसलिए क्योंकि गर्मियाँ हैं तो ये अच्छे तरीके से आपके जो फाउंडेशन है उसको लॉक कर देगा और आपकी स्वेटिंग को कुछ हद तक कंट्रोल करता है और आप जो है आपकी जो फाउंडेशन है वो जल्दी अपनी जगह से मूव नहीं करेगी। अब यहाँ पे आप इसका रिजल्ट देख सकते हैं, बहुत ही नेचुरल लग रहा है आपका मेकअप। आप कह नहीं सकते कि आप kryolan TV paint stick को इस्तेमाल कर रहे हैं। किस तरीके से मैंने इसको फाउंडेशन में तब्दील किया आज आपने देखा। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, अगर आपको अच्छी लगी हो, हेल्पफुल रही हो तो आपने मुझे कमेंट करके बताना है। और अगर आप ऑयली स्किन गर्ल्स हैं और वो चाहती हैं कि मैं kryolan TV paint stick को किस तरीके से ईजीली यूज़ कर सकते हैं, वो उनका रिजल्ट भी बेस्ट रहेगा और वो लॉन्ग लास्टिंग भी रहेगी। अगर उनको प्रॉब्लम आती है उसको स्टिक को यूज़ करें, अदरवाइज़ तो मैंने स्टिक को यूज़ करने के ऊपर बहुत ज़्यादा वीडियो बनाई हुई है, डायरेक्टली भी आप प्रोफेशनल यूज़ को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बिगनर्स हैं और आपको प्रॉब्लम होती है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर कर दूँगी। मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। मुझे बहुत ज़्यादा दुआओं में याद रखिएगा, अपना भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।